2023 के मेंस में यूपीएससी ने एक कोट पूछा, अगर लोगों को जगाना है ना तो आप महिलाओं को जगाओ। महिलाओं को जगाना ज़रूरी है। एक बार महिलाएँ मूव करने लगी तो फैमिली मूव करेगी, विलेज मूव करेगा, नेशन मूव करेगा। ये कोट है जवाहरलाल नेहरू का। क्या मतलब है इस कोट का? देखो, यहाँ पर महिलाओं को जगाने का मतलब है उनको इंपावर करना, उनको एजुकेट करना। आप एग्जाम्पल देखिए, एक परिवार में जब महिला एजुकेट होती है ना तो शुरुआत होती है, शुरुआत होती है उस परिवार में रैशनल डिसीजंस लेने की, शुरुआत होती है बच्चों के अच्छे लालन पोषण की। इसका मतलब देखो, ये बिल्कुल ही नहीं है कि वो मदर्स जो अनएजुकेटेड होती हैं वो अपने बच्चों का ख्याल ठीक से नहीं रखती, लेकिन हाँ जनरलाइज कर सकते हैं कि एजुकेटेड महिला थोड़ा ज़्यादा बेहतर ढंग से डिसीजंस लेने में सक्षम होती है बच्चों की परवरिश से संबंधित या फिर बच्चों के एजुकेशन से संबंधित कि कौन से स्कूल में पढ़ाया जाए, कैसे बच्चों को शुरुआत से ही एजुकेट करना है। महिला अगर एजुकेटेड है तो महिला जॉब करती है, परिवार में ज़्यादा इनकम आती है। बांग्लादेश में तो कितने सारे परिवारों को गरीबी रेखा से ऊपर लाया गया है महिलाओं को ट्रेनिंग प्रोवाइड करके, वोकेशनल कोर्सेज प्रोवाइड करके लाखों महिलाओं की जॉब लगी है गारमेंट्स इंडस्ट्री में बांग्लादेश में। तो मतलब ये सारे एग्जाम्पल्स हैं कैसे एक महिला इंपावर होती है तो फैमिली मूव करती है, विलेज कैसे मूव करता है। देखो, महिला जब इंपावर्ड है, एजुकेटेड है तो वो बिजनेस भी करती हैं, बिजनेस करती हैं तो और लोगों को भी जॉब मिलती है। यहाँ पे आप सेल्फ हेल्प ग्रुप्स का एग्जाम्पल दे सकते हो। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जिसमें आठ दस महिलाएँ मिल के ग्रुप बनाती हैं कॉमन गोल को अचीव करने के लिए, जैसे एक्स्ट्रा इनकम कमाना। तो ये आठ दस महिलाएँ जब बिजनेस करती हैं तो गाँव में ज़्यादा बिजनेस एक्टिविटीज़ होती हैं तो गाँव का फायदा होता है। फिर उसके बाद नेशन मूव्स, नेशन मूव्स कैसे, जैसे देखो महिलाओं का लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन इंक्रीज होता है, हमारे देश में इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ ज़्यादा होती हैं, ज़्यादा इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ मतलब जीडीपी में ज़्यादा कंट्रीब्यूशन, मतलब देश की इकोनॉमी तेज़ी से ग्रो करती है। महिलाएँ फॉर एग्जाम्पल पॉलिटिक्स में ज़्यादा पार्टिसिपेट करती हैं तो वो ऐसे फैसले लेने में सक्षम हैं जिनमें देखो करुणा है, कंपैशन है। बोलते हैं ना कि महिलाओं को अगर लीडर बनाया जाए ना तो इन्वायरमेंट संबंधित फैसलों को ज़्यादा अच्छे ढंग से टैकल किया जा सकता है। अगर महिला लीडर्स हैं तो युद्ध जैसी सिचुएशंस को ज़्यादा अच्छे ढंग से प्रिवेंट किया जा सकता है। तो ये सारे फायदे हैं, आप लिख सकते हो। आप भी देखो इस कोट का एग्जाम्पल दीजिए कमेंट बॉक्स में। 2023 के मेंस में था ये कोट, तो आपके मन में जो भी आइडियाज आए आप बताइए कमेंट बॉक्स में। लिखने को देखो बहुत कुछ है। डेट आज की 23 दिसंबर 2023 है। काफी अच्छे अच्छे आर्टिकल्स हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे डोंकी फ्लाइट्स से संबंधित। डोंकी फ्लाइट्स मूवी भी रिलीज हुई है शाहरुख खान की, डंकी।
पूरा कंसेप्ट है क्या, क्यों इलीगल माइग्रेंट्स जाते हैं दूसरे देशों में। फिर उसके बाद आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे श्रीनिवास रामानुजन से संबंधित। कल उनका जन्म दिवस था, नेशनल मैथमेटिक्स डे था, उनकी लाइफ, उनका कंट्रीब्यूशन, इस पर क्वेश्चन भी आपको अटेम्प्ट करना है। और सबसे लास्ट में स्किल रिपोर्ट रिलीज हुई है, क्या पॉइंट्स हैं वो भी हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे डोंकी फ्लाइट्स से संबंधित। आप देखो जीएस पेपर वन में सोसाइटी से इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। रिसेंटली ना शाहरुख खान की मूवी रिलीज हुई डंकी। इस मूवी में डोंकी फ्लाइट्स के बारे में बताया गया है क्यों लोग इस प्रकार की फ्लाइट्स लेते हैं, इलीगल ढंग से डेवलप कंट्रीज में घुसने की कोशिश करते हैं। डिटेल से इस पूरे इशू को हम समझते हैं बेसिक्स के साथ में। हम डिस्कशन की शुरुआत करें उससे पहले आप ना दो टर्म्स के बीच में डिफरेंस बता दीजिए। एक तरफ रिफ्यूजी, दूसरी तरफ इमिग्रेंट, दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है? देखो रिफ्यूजी वो पर्सन्स होते हैं, जैसे आपको एग्जांपल देता हूं, म्यांमार में कुछ एथनिक ग्रुप्स के लोगों को मारा जा रहा है, जैसे रोहिंग्यास को, वो भाग के किसी दूसरे देश में आ जाते हैं एकदम से, बांग्लादेश में या फिर भारत में। तो ये रोहिंग्यास क्या हैं? ये रिफ्यूजीज हैं। जब देखो कोई पर्सन अपना देश छोड़ने के लिए मजबूर होता है क्योंकि वहां पे या तो उसका पॉलिटिकल ऑपरेशन हो रहा है या फिर बहुत ज्यादा इकोनॉमिकल इनसिक्योरिटी है, कोई डिजास्टर आ गया, मतलब मजबूरी में उस पर्सन को अपना देश छोड़ के दूसरे देश में शरण लेनी पड़ रही है, तो वो पर्सन हुआ रिफ्यूजी। यहां पे ना पुश फैक्टर होता है। पुश फैक्टर मतलब कोई ऐसी चीज है जो उस पर्सन को पुश कर रही है दूसरे देश में शरण लेने के लिए, शेल्टर लेने के लिए। लेकिन देखो दूसरी तरफ इमिग्रेंट वो पर्सन होते हैं जो अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज के लिए, अच्छे जीवन के लिए, अच्छी लाइफ के लिए अपना देश छोड़ के दूसरे देश में चले जाते हैं, वो होते हैं इमिग्रेंट। यहां पे ना पुल फैक्टर एक्टिव है कि डेवलप कंट्रीज की जो जबरदस्त लाइफ है ना, कोई जरूरी नहीं डेवलप कंट्री की, मतलब जिस भी देश में इमिग्रेंट्स जा रहे हैं ना, उस देश की जो लाइफ है ना वो अच्छी है, वो खींच रही है इन लोगों को कि वो उन देशों में आ जाएं। तो यहां पे पुल फैक्टर एक्टिव है। यहां पे इनकी कोई मजबूरी नहीं है एज सच, लेकिन वो अच्छा जीवन व्यतीत करने के लिए दूसरे देश में जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल बहुत से भारतीय हैं, उनका इंडिया में ठीक चल रहा है, लेकिन उनको लगता है कि कनाडा में लाइफ और भी ज्यादा बढ़िया होगी, लाइफस्टाइल बढ़िया है, तो कनाडा उनको खींचता है, पुल करता है कि आप यहां आ जाओ, आपकी जिंदगी और भी बढ़िया होगी। जबकि रिफ्यूजी जाता है मजबूरी की वजह से जाता है। समझ गए आप डिफरेंस, रिफ्यूजी और इमिग्रेंट के बीच में क्या डिफरेंस है, टेक्निकलिटीज भी समझ गए आप। अब देखिए एक चीज आपको बताता हूं, हमारे देश से ना लाखों युवा ऐसे हैं जो अपना देश छोड़ के कनाडा में, यूके में, यूएस में जाना चाहते हैं, क्योंकि उन युवाओं को लगता है कि वहाँ पे लाइफ ज़्यादा बढ़िया होगी, वहाँ पे ज़्यादा पैसे कमाए जा सकते हैं, वहाँ पे जाने के बाद जीवन की सारी प्रॉब्लम्स खत्म हो जाएँगी। तो बहुत से युवाओं का तो सपना होता है कि यूएस, यूके, कनाडा इन देशों में सेटल होना। सक्सेस स्टोरीज भी हैं, जैसे देखो आज़ादी के बाद से ही बहुत से युवा चले गए थे शुरुआत में इन देशों में, और अब उन्होंने अच्छी खासी वहाँ पे वेल्थ जनरेट कर ली है। वो इंडिया में आते हैं, बहुत पैसा खर्च करते हैं। तो लोकल युवाओं को ऐसे लोगों से ना इंस्पायरेशन मिलती है कि इन्होंने अपना जीवन अच्छा बना लिया कनाडा में सेटल होके, हम कैसे ना कैसे जाके वहाँ पे सेटल डाउन हो जाएँ, हमारा भी जीवन बहुत अच्छा हो जाएगा। लेकिन देखो बहुत बार ना यूके, यूएस इन देशों का ना वीजा आसानी से मिलता नहीं है। आपको पता है इन देशों की ना वीजा कंडीशंस बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट होती हैं, वीजा आसानी से मिलता नहीं और युवाओं ने पाल ली ड्रीम कि इन देशों में सेटल होना है। तो अब रोल आता है एजेंट्स का, मिडलमैन का। जो एजेंट्स जिन्होंने छोटे-छोटे शहरों में अपने ऑफिस ओपन कर रखे होते हैं ना, ये एजेंट्स, ये रिक्रूटर, ये मिडलमैन युवाओं को सपने दिखाते हैं, हम आपको भेज देंगे यूएस, वहाँ पे आपको सेटल डाउन करवा देंगे, लेकिन इलीगल तरीके से। लीगल तरीके से आप नहीं जा रहे हो, डॉक्यूमेंट्स आपके नहीं है, वीजा आपको नहीं मिला है इन देशों का, लेकिन फिर भी इलीगल तरीके से हम आपको वहाँ पे पहुँचा देंगे। इसके लिए आपको कीमत चुकानी होगी। यह कीमत देखो अक्सर 20 लाख से लेके 50 लाख के बीच में होती है और कभी-कभार तो 70 लाख भी हो जाती है। अब आप बोलोगे सर ये सब तो ठीक है, डोंकी फ्लाइट्स वर्ड तो अभी तक आया नहीं। देखो पंजाबी में ना डोंकी वर्ड का मतलब होता है तेजी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर कूदना, तेजी से। इसी से प्रेरित है डंकी का पूरा कंसेप्ट कि बिना डॉक्यूमेंट्स के जल्दी से एक देश से दूसरे देश में जाना। जल्दी का तो देखो सिर्फ नाम है, कई बार तो आठ-आठ महीने लग जाते हैं दूसरे देश में, फॉर एग्जांपल यूएसए में एंटर करने के लिए। मैं आपको ना केस स्टडी बताता हूं, केस स्टडी से आपको अच्छे से समझ में आएगा। जैसे इंडिया में पंजाब का एक युवक महेश, जो यूएस में सेटल डाउन होना चाहता है, लेकिन उसे वीजा नहीं मिला यूएस का। वो जाता है एजेंट के पास और एजेंट बोलता है कि 20 लाख दीजिए, मैं आपको यूएस में सेटल डाउन करवा दूँगा। महेश ने कहा हाँ। तो अब देखो मिडलमैन जो है ना, महेश को सबसे पहले भेजेगा इंडिया से किसी लैटिन अमेरिकन कंट्री में, फॉर एग्जाम्पल इक्वाडोर में। ये कुछ ऐसे लैटिन अमेरिकन कंट्रीज हैं जहाँ पे इंडियंस को और दूसरे देशों के लोगों को भी आसानी से वीजा ऑन अराइवल मिल जाता है, यानी यहाँ पहुँचने पर आसानी से वीजा मिल जाता है। तो मिडलमैन ने महेश को भेज दिया इंडिया से इक्वाडोर में। इक्वाडोर से महेश बस में बैठा, पहुँचा कोलंबिया में।
यहाँ पे देखो पूरा। कोलंबिया में फिर महेश एंटर करता है पनामा में, लेकिन बीच में आते हैं घने जंगल। जो घने जंगल है ना, उसका नाम है डेरियन गैप। बहुत बड़ा जंगल है जहाँ पीने के पानी की व्यवस्था नहीं है बिल्कुल भी। एक्सट्रीम वहाँ पे इन्वायरमेंट है, रोबरी हो जाती है, लूट लिया जाता है कई बार उन लोगों को जो डोंकी फ्लाइट्स ले रहे हैं, दुर्गम इलाका है, कई बार रेप्स का भी सामना करना पड़ता है। और इन जंगलों में जो क्राइम होते हैं, उन लोगों के साथ जो इलीगल ढंग से यूएस में एंटर करना चाहते हैं, वो क्राइम्स टोटली अनरिपोर्टेड हैं। मतलब कहीं पे कोई रिपोर्टिंग नहीं होती इन क्राइम्स की। तो फिर देखो, इसी प्रकार से सेंट्रल अमेरिका के कई सारे देशों से होते हुए, कई बार तो पैदल चलते हुए इलीगल इमिग्रेंट्स मैक्सिको पहुँचते हैं। और बीच में देखो गोटेमाला भी आता है। जो गोटेमाला है, वो देखो एक बड़ा कोऑर्डिनेशन सेंटर है। बड़ा कोऑर्डिनेशन सेंटर मतलब यहाँ पे ना ट्रैफिकर्स चेंज होते हैं। इससे पहले का रूट अलग ट्रैफिकर्स ने कवर करवाया और यहाँ पे फिर अलग जो ट्रैफिकर्स हैं वो अपने हाथों में कमान संभालते हैं, जिनको मैक्सिको का पता है, जो मैक्सिको की पुलिस से बचना जानते हैं। मैक्सिको जब पहुँचते हैं ना इलीगल इमिग्रेंट्स, तो वहाँ पर होती है मैक्सिको पुलिस के साथ में लुका छिपी। इसी साल के शुरुआत में पंजाब के अमृतसर का एक युवक गुरुपाल सिंह, वो देखो अपनी बहन से बात कर रहा था कि हम मैक्सिको पुलिस से बचने की कोशिश कर रहे हैं, हमारी जो बस है वो तेज़ी से भाग रही है पुलिस से बचने के लिए। और उसके बाद बात करते करते ही गुरुपाल जिस बस में था उस बस का एक्सीडेंट हो जाता है। बड़ी मुश्किल से गुरुपाल की जो बॉडी है वो भारत में लाई जाती है। उसके बाद क्या होता है, देखो यूएस और मैक्सिको का जो बॉर्डर है वो बहुत बड़ा बॉर्डर है, 4000 किलोमीटर के आसपास का। यूएस की जो अथॉरिटीज है ना वो ज्यादा विरोध नहीं करती। यहाँ पे फेंसिंग है, जैसे भारत पाकिस्तान के बीच में फेंसिंग है, यूएस मैक्सिको के बीच में भी फेंसिंग है, और यूएस की जो अथॉरिटीज है ज्यादा विरोध नहीं करती जो इलीगल ढंग से घुसने की कोशिश करते हैं, क्योंकि यूएस के अथॉरिटीज ऑलमोस्ट सबको या ज्यादातर लोगों को गिरफ्तारी कर लेती हैं जो इलीगल ढंग से एंटर करते हैं। गिरफ्तार करके उनको एक कैंप में ले जाया जाता है। कैंप में ले जाके उनसे सबसे पहला क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि आप यहाँ पे क्यों आए हो। अब यहाँ पे देखो जो इलीगल इमिग्रेंट्स है ना बहुत बार झूठ बोलते हैं, क्योंकि उनको पता है ये तरीका है यूएस में सेटल डाउन होने का, असाइलम लेने का। वो बोलते हैं कि इंडिया में हमें जान का खतरा है, इंडिया में हमारा ऑपरेशन हो रहा था, जान बचा के हम इंडिया में भागे हैं इंडिया से और आपके देश में शरण लेना चाहते हैं। अगर देखो अथॉरिटीज को, यूएस की इमिग्रेशन अथॉरिटीज को पता लग गया ये बंदा या बंदी झूठ बोल रहा है, तो उसी समय उनको डिपोर्ट कर दिया जाता है। तो कन्विंस कराना होता है इलीगल इमिग्रेंट्स को, यूएस की अथॉरिटीज को, कि हम वास्तव में हमारी जान को खतरा था और हम यहाँ पे असाइलम लेना चाहते हैं, जान बचाने के लिए हम यूएस में आए हैं।
देखो 1984 में जब कंडीशन खराब थी ना पंजाब में तो बहुत सारे सिखों को यहाँ पे आसानी से असाइलम मिल जाता था। बट आज के समय में सिचुएशन ठीक है देश के हर इलाकों में तो यूएस की अथॉरिटीज भी बहुत चलाक हो गई हैं, वो बहुत से इंडिया से इंडिया से आने वाले इलीगल इमिग्रेंट्स को वापस डिपोर्ट कर देती हैं। तो यूएस की केस स्टडी की सहायता से आपने पूरा समझ लिया कैसे ये डोंकी फ्लाइट्स चलती हैं, सिस्टम के लूप होल्स का फ़ायदा उठाया जाता है। और कई बार तो देखो ऐसा होता है कि जो इलीगल ढंग से यूएस में जाना चाहते हैं ना, मिडिल मैन उनको बोलता है कि वेट कीजिए। जैसे पंजाब से आए युवक कई बार मुंबई में दो दो महीने तक वेट करते हैं, मिडिल मैन उनको कहता है कि अभी मेरी सेटिंग नहीं हुई है, अभी डील नहीं हुई है ट्रैफिकर्स के साथ में, आप ब्राज़ील में वेट करोगे उससे अच्छा आप मुंबई में वेट कर लीजिए। तो इसी वजह से ना कई बार लंबी लंबी फ्लाइट्स हो जाती हैं, आठ आठ महीने लग जाते हैं इंडिया से यूएस में एंटर होने के लिए। और वहाँ पे कई बार काम क्या किया जाता है इन इलीगल इमिग्रेंट्स के द्वारा, कार धोना, रेस्टोरेंट में वेटर का काम करना। देखो काम कोई भी खराब नहीं होता, हर एक काम में डिग्निटी है, हर एक काम की रिस्पेक्ट होनी चाहिए। लेकिन अगर देखो कोई बंदा अपने पोटेंशियल या टैलेंट के हिसाब से काम नहीं करता तो फिर वो टैलेंट का भी, ह्यूमन रिसोर्स का भी एक प्रकार से वेस्टेज होता है। वो पर्सन जो इंडिया में अपनी स्किल के हिसाब से फॉर एग्जांपल इंजीनियरिंग की है तो अच्छा काम इंडिया में कर सकता था, अगर वही पर्सन फिर यूएसए में जाके सिर्फ कार धोने का काम करता है तो ये इंडिया के लिए कितना बड़ा नुकसान है। इंडिया के लिए कंसर्न ये है, बहुत से टैलेंटेड लोग भी इलीगल तरीके से डेवलप कंट्रीज में चले जाते हैं तो हमारे लिए ब्रेन ड्रेन होता है, अच्छे लोगों का जाना इंडिया के लिए नुकसान है। और देखो ये जो इलीगल ढंग से जाते हैं ना, इनको किस प्रकार का खतरा होता है? जैसे मैंने आपको बताया, सबसे बड़ा खतरा तो यही है पकड़े जाने का खतरा। यूएस में पकड़े गए, डिपोर्ट कर दिया, बीच में पूरे रूट में कहीं पकड़े गए, वहाँ पे जेल में बंद कर दिया गया। बहुत बार जो ट्रैफिकर्स हैं वो मार देते हैं, उनको पेमेंट टाइम पे नहीं पहुँची, वो गोली मार देते हैं कि हमारे किस काम का जब तुम हम पैसे ही नहीं दे रहे हो। इसके अलावा एक्सट्रीम इन्वायरमेंट का वो सामना करते हैं, बहुत बार एक्सट्रीम गर्मी, बहुत बार एक्सट्रीम सर्दी। कई बार इलीगल तरीके से उनको किसी डेवलप कंट्री में ले जाया जाता है और ट्रैफिकर को पता होता है इनके पास पासपोर्ट वगैरह नहीं है, तो वहाँ पे उनका शोषण किया जाता है, लेबर का काम करवाया जाता है। चूँकि देखो डोंकी फ्लाइट्स के यानी डंकी रूट के बहुत सारे ड्रॉबैक्स हैं। इवन जहाँ पे इलीगल इमिग्रेंट्स जा रहे हैं उस देश को भी नुकसान होता है। कई बार ये जो इमिग्रेंट्स हैं दूसरे देश के कल्चर में फिट नहीं हो पाते, फिर वहाँ की सोसाइटी में, फॉर एग्जांपल यूएसए की सोसाइटी में, यूके की सोसाइटी में भाईचारा जो है वो टूटता है, जो ये देश नहीं चाहते। तो क्या सॉल्यूशंस हैं इन चीज़ों को रोकने के लिए?
सॉल्यूशंस देखो दो टाइप के। अब बहुत से जो हमारे पड़ोसी देशों से इलीगल ढंग से इमिग्रेंट्स इंडिया में आने चाहते हैं, उनके लिए अलग सॉल्यूशंस हैं और इंडिया के लोग यूएसए में, यूके में जाना चाहते हैं, उनके लिए अलग से सॉल्यूशंस हैं। पहले हम उन सॉल्यूशंस की बात करते हैं, इंडिया से जो यूएस यूके में जाना चाहते हैं, वो क्यों जाना चाहते हैं? उनको कई बार इंडिया में जॉब नहीं लग पाती, गरीबी एक रीजन है। इसके अलावा वैसे देखो गरीबी तो पॉसिबल नहीं है रीज़न, क्योंकि बहुत बार ये जो इमिग्रेंट्स है ना, मिडिल मैन को 50-50 लाख रुपए तक देते हैं, तो जिसके पास 50 लाख रुपए है जो अफोर्ड कर सकता है, वो गरीबी रेखा में तो नहीं आएगा। लेकिन फिर भी सरकार को ना जो करना चाहिए इनको रोकने के लिए, सबसे पहले सरकार मिडिल मैन और जो डोंकर हैं, एजेंट हैं, उन पर लगाम लगाए सरकार, जो आसानी से युवाओं को सपने दिखा के फांस लेते हैं। फिर देखो सरकार जॉब अपॉर्चुनिटीज देश में जनरेट करे ताकि युवाओं को दूसरे देश में जाने, जाना ही नहीं पड़े, अगर जॉब उनको इंडिया में बढ़िया ढंग से मिलेगी तो। सरकार बेहतर लाइफ प्रोवाइड करने की कोशिश करे। अब ये वो चीज़ है जिसमें टाइम लगेगा, एक रात में इंडिया में सब कुछ डेवलप कंट्री के हिसाब से नहीं हो सकता, देश तरक्की कर रहा है, टाइम लगेगा। अब उनकी बात करें जैसे बांग्लादेश से जो इंडिया में इलीगल ढंग से आते हैं, उनके लिए तो देखो फिर बॉर्डर मजबूत किया जाए, जो बीएसएफ है उनको और ज़्यादा सशक्त बनाया जाए, वो और ज़्यादा बढ़िया ढंग से चौकसी कर सकें। हमारे देश में तो नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स हैं, देश में सिटीजन्स की पहचान करने के लिए। ई माइग्रेशन वेबसाइट सरकार ने बनाई है। सरकार बहुत सारी चीज़ें कर रही है ताकि इलीगल इमिग्रेंट्स जो इंडिया में आए हैं उनको घुसने से रोका जा सके। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया डोंकी फ्लाइट्स से संबंधित। आप बताइए आपकी क्या ओपिनियन है इस इशू के ऊपर कमेंट बॉक्स में। चलिए चलते हैं अगले आर्टिकल। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल श्रीनिवास रामानुजन से संबंधित है। बहुत ही ज़्यादा महान मैथमेटिशियन, जन्म इनका हुआ था 22 दिसंबर उन्नीस सौ सतासी को। कल इनकी बर्थ एनिवर्सरी थी और इनकी बर्थ एनिवर्सरी जब होती है ना, तो उस दिन को नेशनल मैथमेटिक्स डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है। देखो इस आर्टिकल में हम बात करेंगे रामानुजन की लाइफ के बारे में, इन्होंने किन किन चीज़ों पर रिसर्च की, इनकी रिसर्च की एप्लीकेशंस क्या हैं, डिटेल से हम जानते हैं। यूपीएससी ने 2016 में रामानुजन के बारे में क्वेश्चन भी पूछा था। सबसे पहले जानते हैं इनकी लाइफ के बारे में। देखो उन्होंने सेल्फ एजुकेशन हासिल की। जैसे आ, कई बार पूछते हैं कि आपने कोचिंग से कहाँ कहाँ से ली, नहीं मैंने कोचिंग नहीं ली, मैंने अपने आप से तैयारी की। तो उसी प्रकार से इन्होंने अपने आप से एजुकेशन हासिल की। इन्होंने मैथमेटिक्स में बहुत ज़्यादा एक्सीलेंस हासिल की, जबकि इन्होंने दूसरे सब्जेक्ट्स को नेग्लेक्ट कर दिया। ये अपने प्री यूनिवर्सिटी कोर्स को कंप्लीट नहीं कर सके थे। 1908 में इन्होंने पढ़ाई छोड़ दी, लेकिन इन्होंने मैथमेटिक्स में रिसर्च करना नहीं छोड़ा। 1910 तक ये गरीबी से संघर्ष करते रहे। उसके बाद रामचंद्र राव, ये डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे नेल्लोर के, इन्होंने मंथली अलाउंस प्रोवाइड करना स्टार्ट किया अपनी जेब से। मतलब कितने अच्छे कलेक्टर थे ये। रामाचंद्रन राव, जिन्होंने अपनी जेब से मंथली अलाउंस प्रोवाइड करना स्टार्ट किया रामानुजन को, ताकि ये अपनी रिसर्च को परस्यू कर सकें। तो दो सालों तक ऐसा चलता रहा। उसके बाद रामानुजन ने मद्रास पोर्ट ट्रस्ट में एक क्लर्क की नौकरी हासिल की और क्लर्क के तौर पे काम करना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद इन्होंने British mathematician G H Hardy से संपर्क किया और उनके कहने पर इंग्लैंड चले गए 1914 में। पाँच सालों तक रामानुजन जी एच हार्डी के साथ मिलकर काम करते रहे 1914 से लेकर 1919 के बीच और इस दौरान 20 से ज़्यादा रिसर्च पेपर्स को पब्लिश किया। और इसी दौरान उनको डॉक्टरेट की उपाधि से नवाजा गया था और रॉयल सोसाइटी का फेलो बनाया गया था। जब वो वापस आए 1919 में तो उनकी रेपुटेशन तब तक काफ़ी ज़्यादा बन चुकी थी। मतलब ऐसी रेपुटेशन जो इससे पहले किसी भी इंडियन ने एंजॉय नहीं की थी। उसके बाद देखो, एक साल और तक वो ज़िंदा रहे और 1920 में उनकी डेथ हो गई। मतलब बहुत ही ज़्यादा यंग एज में इनकी डेथ हो गई। तैंतीस साल के थे सिर्फ ये। अठारह सौ सतासी में इनका जन्म हुआ था और 1920 में इनकी डेथ हो गई। और 33 साल की उम्र में इन्होंने कितनी ज़्यादा अचीवमेंट्स हासिल की। शुरू में कहा गया कि इनकी डेथ हुई है ट्यूबरक्लोसिस के कारण, लेकिन बाद में रिवाइज किया गया कि इनकी डेथ हुई है हेपेटिक एमोइबाइसिस के कारण। इस डिजीज़ में क्या होता है, बॉडी पर मल्टीपल एरियाज पर पस डेवलप हो जाता है। तो 1919 से लेकर 1920 के बीच रामानुजन इंडिया में रहे और इस दौरान उन्होंने बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी के साथ अपने रिसर्च वर्क को कंटिन्यू किया। अब बात करते हैं रामानुजन के रिसर्च वर्क की। देखो, जब तक वो इंग्लैंड नहीं गए थे, 1914 में तो इंग्लैंड चले गए थे रामानुजन, उससे पहले उन्होंने काफ़ी सारे मैथमेटिकल रिजल्ट्स को रिकॉर्ड किया और ये रिजल्ट्स मोस्टली इक्वेशंस की फॉर्म में थे। रामानुजन ने इन रिजल्ट्स को अपनी नोटबुक्स में नोट किया। ऐसी तीन नोटबुक्स थी जिनको अभी भी प्रिजर्व किया गया है और बाद में एक नोटबुक और लिखी गई रामानुजन के द्वारा जब वो 1919 में इंडिया आ गए, यानी 1919 और से लेकर 1920 के बीच में। टुगेदर देखो, टोटल 4000 के आसपास रिजल्ट्स प्रोड्यूस किए गए रामानुजन के द्वारा अपने काम में।
और बहुत सारे उनके जो रिजल्ट्स हैं, वो डीप इंट्यूशन और इंसाइट्स के आधार पर हैं। मतलब इंट्यूशन समझते हो ना, मेरी इंट्यूशन कहती है कि आपका इस बार सिलेक्शन होगा। जब मैंने ये बात बोली तो मेरे पास कोई रीजनिंग नहीं है, मतलब कोई प्रूफ नहीं है जिसके बेस पे मैं ये कह सकूँ कि हाँ सिलेक्शन होगा ही। बस अंदर से आवाज़ आ रही है कि इंस्टिंक्ट बोल रहा है कि ये समझ में आता है कि इस बार सिलेक्शन आपका होगा। तो ये इंट्यूशन का एक एग्जाम्पल है। तो रामानुजन ने इतने सारे जो रिजल्ट्स प्रोड्यूस किए, उन्होंने प्रूफ्स रिकॉर्ड नहीं किए उनके। अब आने वाली जो जनरेशन्स हैं वो इन रिजल्ट्स को लेंगी और इन पर फर्दर रिसर्च करेंगी और काफ़ी सारे ऐसे काम हैं भी रामानुजन के जिन पर अभी रिसर्च चल भी रही है और काफ़ी ऐसे हैं जिन पर रिसर्च हो भी चुकी है। रामानुजन का जो काम था वो था number theory, infinite series analysis और मैथमेटिक्स में कुछ और एरियाज। उनके कुछ कंट्रीब्यूशंस की हम अगर बात करें, उन्होंने काफ़ी सारे फॉर्मूलाज दिए पाई की वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए और वो भी ग्रेट एक्यूरेसी के साथ। एक्यूरेसी कहाँ तक? बिलियन ऑफ डिजिट्स तक। इसके अलावा उन्होंने पार्टीशन फंक्शंस पर रिसर्च की। पार्टीशन मतलब जैसे चार को आप कैसे लिख सकते हो, one plus one plus one या फिर वन प्लस थ्री, तो इस पर उन्होंने रिसर्च की। इसके अलावा मॉडुलर फॉर्म्स और हाइपर ज्योमेट्रिक सीरीज, इन पर भी रिसर्च की गई। एप्लीकेशंस की बात करें, रामानुजन के काम की एप्लीकेशंस क्या हैं? देखो, वैसे तो एक मैथमेटिशियन जो होते हैं वो पेंटर की तरह होते हैं या फिर पोइट की तरह होते हैं। ये बात बोली थी G S G H Hardy के द्वारा। जैसे पेंटर है, पोइट है, उनके काम की समाज में एज सच सीधा सीधा एप्लीकेशन नहीं होती। जैसे किसी ने कोई मेडिसिन डेवलप कर दी तो उसकी तो एप्लीकेशन है ना, उस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाएगा इस डिजीज के इलाज के लिए। बट पेंटर के काम की, पोइट के काम की समाज में सीधा एप्लीकेशंस नहीं होती। उसी प्रकार से मैथमेटिशियन का जो काम होता है उसकी सीधी एप्लीकेशन नहीं होती, बट एक मैथमेटिशियन का जो, जो की जो रिसर्च है वो इस बात से उसकी सिग्निफिकेंस बढ़ जाती है कि उस रिसर्च ने क्या दूसरे मैथमेटिकल आइडियाज के साथ कनेक्ट किया है या फिर नहीं किया है। तो रामानुजन की जो रिसर्च थी वो काफ़ी अच्छी थी, उन्होंने काफ़ी सारे मैथमेटिकल आइडियाज के साथ में कनेक्ट किया। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स भी राइटर के द्वारा दिए जाते हैं। उनके द्वारा 1916 में एक रामानुजन कंजेक्चर पब्लिश किया गया था, जो बाद में प्रूव हो गया 1973 में इसे प्रूव किया गया पियरे डेलिग्ने के द्वारा। रामानुजन के इस कंजेक्चर ने बाद में थ्योरी ऑफ गैलोइस रिप्रेजेंटेशन के डेवलपमेंट को भी इंस्पायर किया और इस थ्योरी को बाद में एम्प्लॉय किया गया था Andrew Wiles proof of Fermat last theorem, जो कि पब्लिश हुई थी उन्नीस में।
हाल ही में पिछले कुछ सालों में रामानुजन के काम की एप्लीकेशंस पता लगती हैं सिग्नल प्रोसेसिंग में to identify periodic information, for example Fourier analysis जैसी। मोक थेटा फ़ंक्शंस जो कि राम, जिस पर रामानुजन ने काम किया था, इनकी एप्लीकेशंस हैं स्टडी ऑफ़ ब्लैक होल्स में। लास्ट में कंक्लूजन में कहा जाता है कि रामानुजन अपनी एज से काफ़ी आगे थे। मतलब जैसे कई बार बोलते नहीं कि छठी क्लास का बच्चा है, दसवीं के क्वेश्चन सोल्व कर लेता है, ये तो अपनी एज से काफ़ी आगे थे। तमिलनाडु में जो उनका घर था उसे अब कन्वर्ट कर दिया गया है म्यूज़ियम के रूप में शास्त्रा यूनिवर्सिटी के द्वारा। देखो, रामानुजन की ग्रेटनेस इस बात से नहीं है कि वो गरीब आदमी थे और उन्होंने इंग्लैंड में जाकर रिसर्च की, नहीं, उनका काम काफ़ी ज़्यादा डाइवर्स है, बिल्कुल ओरिजिनल है और वो अपने टाइम से काफ़ी आगे थे। जैसे आइंस्टाइन की कई जो थ्योरीज दी गई थी उन पर अभी भी काम चल रहा है, उसी प्रकार से रामानुजन ने मैथमेटिक्स में आइंस्टाइन जैसा काम किया। इसके बाद next article India skills report से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हैं। कंटेक्स्ट देखो ये है, talent assessment agency V box ने हाल ही में इंडिया स्किल्स रिपोर्ट 2024 जारी की। रिपोर्ट का नाम है impact of AI on the future of work, skilling and mobility. की हाईलाइट्स की बात करें तो इंडिया में जो एम्प्लॉयबिलिटी है, मतलब यूथ जो है या फिर जो वो लोग जो काम करना चाहते हैं वो एम्प्लॉयमेंट के लायक हैं या नहीं है, तो उससे निकल के आती है एम्प्लॉयबिलिटी। तो हमारे देश में ना अभी 51.25% जो एसेस्ड यूथ है ना वो एम्प्लॉयबल हैं, उन मतलब उनमें रिक्वायर्ड स्किल्स हैं जो चाहिए जॉब लेने के लिए। ये सर्वे किया गया था, तो जब 18 से 21 एज ग्रुप वालों के साथ में सर्वे किया गया तो तेलंगाना में इस एज ग्रुप में सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयबल यूथ मिले, कितने? 85.45%। इसके बाद देखो इस रिपोर्ट में ना कंप्यूटर स्किल्स की बात की गई है। कंप्यूटर स्किल्स के मामले में थिरुवनंतपुरम जो केरला की राजधानी है, इस सिटी को पहला प्राप्त स्थान प्राप्त हुआ। यहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग पाए गए जिनमें कंप्यूटर स्किल्स हैं। और दूसरे केरला एज ए राज्य, एज ए स्टेट केरला का स्थान तीसरे नंबर पे है उन राज्यों की श्रेणी में जहाँ लोगों के पास में कंप्यूटर स्किल्स सबसे ज़्यादा हैं। स्किल पेनिट्रेशन के मामले में इंडिया देखो काफ़ी आगे है, काफ़ी तेज़ी से इंडिया में स्किल पेनिट्रेट हो रही हैं। फिर इस रिपोर्ट में बोला गया महिलाओं का लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन इंक्रीज हुआ है, ये एक अच्छी चीज़ है। इसके बाद नेक्स्ट सेक्शन इस रिपोर्ट में फोकस किया जाता है एआई पर। एआई का क्या इंपैक्ट पड़ रहा है इंडिया की वर्क फोर्स पर। अगस्त 2023 तक इंडिया में देखो चार लाख सोलह हजार एआई प्रोफेशनल्स थे और आवश्यकता थी छह लाख उनतीस हजार एआई प्रोफेशनल्स की।
डिमांड ये है 2026 आते आते इंडिया में एआई प्रोफेशनल्स की डिमांड हो जाएगी 10 लाख। इंडिया में जो एआई इंडस्ट्री है 2025 तक होगी 28.8 बिलियन डॉलर्स की, मतलब कम कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट होगी 45 परसेंट की। इस रिपोर्ट में यह भी बोला गया जनवरी 2016 से लेकर जून 2023 के बीच में एआई स्किल्ड इंडिविजुअल्स हमारे देश में 14 गुना इंक्रीज हो गए हैं। मतलब पूरे वर्ल्ड में जितना तेजी से एआई स्किल का पेनिट्रेशन हो रहा है, इंडिया में तीन गुना तेजी से एआई स्किल्स का पेनिट्रेशन हो रहा है। जल्दी जल्दी लोग एआई स्किल सीख रहे हैं, उन्हें पता है फ्यूचर एआई का है। इसके बाद कुछ चैलेंजेस की बात की जाती है। देखो, सबसे बड़ा चैलेंज तो आपको पता है स्किल गैप। अक्सर ये पॉइंट हम डिस्कस करते हैं, जो स्किल चाहिए वो स्किल कॉलेजेस नहीं प्रोवाइड कर पा रहे हैं। बहुत बार ऐसा होता है स्किल मिसमैच। देखो, स्किल का होना ही ना, ये एक रीजन है कि देश में यूथ काम करना चाहता है लेकिन उनके पास में स्किल नहीं है। दूसरा ये अलग तरी अलग इशू है, यूथ के पास में स्किल तो है लेकिन वो स्किल नहीं है जिसकी इंडस्ट्री को रिक्वायरमेंट है। मतलब कोई पुरानी टाइप की स्किल है जिसकी आज मार्केट में आवश्यकता ही नहीं है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे एक छोटा सा एग्जाम्पल है, किसी ने माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का कोर्स कर लिया, लेकिन माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का कोर्स करने का आज के समय में कोई फायदा ही नहीं है। क्यों? क्योंकि जब से ये चैट जीपीटी वगैरह आए हैं, एक्सेल का यूज काफी ज्यादा कम हो गया है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, इंडिया में इनफॉर्मल वर्कफोर्स काफी ज्यादा है। 90% लोग तो इनफॉर्मल सेक्टर में ही काम करते हैं। सबसे बड़ी दिक्कत इंडिया में पता क्या है, जो एग्रीकल्चर सेक्टर से ट्रांजिशन होना चाहिए ना, वो ट्रांजिशन नहीं हो पा रहा है। अभी भी देश में ना ऑलमोस्ट 50% लोग एग्रीकल्चर सेक्टर में काम करते हैं। अब कायदे से उन्हें पहले मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में ट्रांजिशन करना चाहिए था, उसके बाद सर्विस सेक्टर में। हमारे देश में दिक्कत ये हो गई है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर उतनी जॉब्स नहीं जनरेट कर पा रहा है। इसलिए कुछ एक्सपर्ट्स बोलते हैं अब इंडिया को मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को भूल जाना चाहिए, सर्विस सेक्टर पर ध्यान देना चाहिए जहां पे बहुत जॉब्स हैं। लेकिन एग्रीकल्चर सेक्टर से सीधा सर्विस सेक्टर में जाना आसान नहीं है, उसके लिए गवर्नमेंट को बढ़िया से स्किल्स देनी होगी, लेकिन उसमें सरकार लैग कर रही है। इसलिए आज भी इंडिया में ऑलमोस्ट 50% लोग एग्रीकल्चर सेक्टर में काम कर रहे हैं। तो इस प्रकार से इंडिया ग्रो नहीं करेगा। कहीं ना कहीं देखो उन वर्कर्स का ट्रांजिशन करवाना पड़ेगा, या तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में या फिर सर्विस सेक्टर में। कुछ लोगों को ये डाउट आएगा कि सर अगर एग्रीकल्चर सेक्टर से मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में या फिर सर्विस सेक्टर में वर्कर्स का ट्रांजिशन करा देंगे तो खेती कौन करेगा। देखो डेवलप कंट्रीज में भी पास्ट में ऐसा ही हुआ, ऐसा नहीं है कि सभी खेती छोड़ देंगे। खेती में देखो असली फायदा कब होता है, खेती में असली फायदा होता है जब बड़े-बड़े खेत होते हैं, मशीन्स होती हैं, मशीन्स की सहायता से खेती होती है और बड़े खेत हैं, लैंड होल्डिंग का साइज जो है वो बड़ा है, तब खेती फायदे का सौदा होती है। अब छोटे-छोटे खेत होंगे, वहाँ पे मशीनों का उपयोग भी नहीं हो सकता, रिसोर्स इंटेंसिव खेती नहीं है, तो ऐसी ज़मीनों पे जब छोटी-छोटी ज़मीनों पे खेती होती है ना, तो किसान सिर्फ अपना जीवन यापन कर पाते हैं, मतलब जीवन याचिका चला पाते हैं, फायदे का सौदा नहीं होता ये।
विदेशों में एग्रीकल्चर में क्या है? फॉर एग्जांपल यूएस में बड़ी बड़ी लैंड होल्डिंग्स नई नई मशीनों की सहायता से खेती हो रही है, मैनुअल लेबर कम से कम है, तो वहाँ पे इसीलिए खेती जो है वो सक्सेसफुल भी है। तो इसलिए जब हम वर्कर्स के ट्रांजिशन की बात करते हैं, ये किसी भी कंट्री के डेवलप होने का एक मॉडल है। फिर नेक्स्ट पॉइंट ये है, स्किल ट्रेनिंग दी भी जाती है सरकार के द्वारा, तो काफ़ी खराब स्तर की दी जाती है, कोई सर्टिफिकेशन नहीं, कोई प्लेसमेंट नहीं, कई बार धक्के से प्लेसमेंट करवा दी जाती है, बाद में निकाल दिया जाता है। ट्रेनर्स की कमी है, कोई एश्योरेंस नहीं है कि ट्रेनिंग करने के बाद जॉब मिलेगी मिलेगी। इंडस्ट्री के साथ लिंकेज काफ़ी पुअर है, गैप है, इंडस्ट्री को क्या स्किल्स चाहिए और क्या स्किल्स दी जा रही हैं। ये कुछ प्रोग्राम्स हैं जो सरकार के द्वारा लॉन्च किए गए हैं। आप वीडियो को पोस्ट करके एक बार इन पर नज़र डाल लीजिए। वे फॉरवर्ड में जो पॉइंट्स हैं, देखो यूनिक पॉइंट्स नहीं है, वो आपको भी पता है। गवर्नमेंट, एकेडमिया, कॉर्पोरेट सेक्टर, इनका कोलैबोरेशन होना चाहिए ताकि यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में वो सिखाया जाए जिसकी कॉर्पोरेट वर्ल्ड को आवश्यकता है। वोकेशनल एजुकेशन प्रमोट की जाए बढ़िया ढंग से, स्कूलों से ही। कंसल्टेंसी सेक्टर को प्रमोट किया जाए ताकि एक्सपर्ट्स, स्पेशलाइज्ड जो एक्सपर्ट्स हैं उनको इन्वॉल्व किया जाए कंसल्टिंग रोल में, और प्रोजेक्ट की एफिशिएंसी, मतलब स्किल्स वाले जो प्रोजेक्ट है ना, उन प्रोजेक्ट की एफिशिएंसी इंप्रूव की जा सके और अच्छे से स्किल दें। इसके लिए कंसल्टेंट्स को सरकार इन्वॉल्व करे स्किलिंग वाले प्रोजेक्ट्स में। इसके बाद नेक्स्ट, सरकार अप स्किल एंड री स्किल पे भी ध्यान दे। अप स्किल मतलब एक लेवल ज़्यादा की स्किल, अब टेक्नोलॉजी नहीं आ गई है तो उसकी स्किल देना, समझ गए? मतलब आपके फील्ड में कोई नया सॉफ्टवेयर आ गया, सॉफ्टवेयर को सिखाना, जैसे बैंक वाले एम्प्लॉइज को कंप्यूटर यूज करना हुआ, ये अपस्किलिंग हुआ। रीस्किलिंग मतलब ऑल टुगेदर कोई नई स्किल सिखाना, ये होता है रीस्किलिंग। मतलब आपके सेक्टर में जॉब्स खत्म हो गई, जैसे सॉफ्टवेयर इंजीनियर की जॉब्स खत्म हो गई, अब एआई से रिलेटेड जॉब्स हैं तो एआई की स्किल सिखाना, ये है रीस्किलिंग। तो इन दोनों चीज़ों पे सरकार को ध्यान देने की आवश्यकता है। फिर इसके बाद करियर काउंसलिंग हो अच्छे से सेकेंडरी स्कूल्स में, ताकि स्टूडेंट्स को एक्सपोजर दिया जा सके वोकेशनल एजुकेशन का, अवेयरनेस फैलाई जाए स्टूडेंट्स को इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज के बारे में, जैसे automation, artificial intelligence, data analytics, robotics. और सबसे लास्ट में डिस्टेंस एंड रेगुलर एजुकेशन का आपस में इंटीग्रेशन होना चाहिए, जिससे अलग अलग बैकग्राउंड के लर्नर्स को ना ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी मिले एजुकेशन हासिल करने के लिए। तो ये स्किल रिपोर्ट से संबंधित हमने आर्टिकल डिस्कस किया। लास्ट में क्वेश्चंस हम देख लेते हैं। ये दो क्वेश्चंस हैं जो आपको अटेम्प्ट करने हैं, दोनों मेंस के क्वेश्चंस हैं। पहला तो डोंकी फ्लाइट से संबंधित है और दूसरा क्वेश्चन श्रीनिवास रामानुजन से संबंधित है। दोनों क्वेश्चंस के आंसर आपको 250 वर्ड्स में देने हैं। P W only S dot com पर जाके आप इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर दे सकते हो। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। कैसे लगी आपको डिस्कशन आप बताइए कमेंट बॉक्स में। मंडे को मिलते हैं फिर से एक ज़बरदस्त डिस्कशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, बढ़िया से पढ़िए, ठंड से बचे रहिए, खुश रहिए। Thank you, thank you very much for discussion.